ब्रिटिश ओप्टीशियन एडवर्ड स्कारलेट ने कन्ना ते नाकते टिकन वाले मौडरन चश्मया दे फ्रेम दी खोज सन स्तारा सोस्ताई विच कीती सी पर एनक दे शीशे यानि की लेंसिज तेरी मी सदी विच ही विजूद विच आ गए सी जिनना दी मदद नाल लोका नो तुंदली दुनिया साफ दिखन लगी पर अक्खाते लगदे ही पस्नेलिटी बदल देन वाले चश्में आखिर बढ़ते के वे ने सब तो पहला लैब विच आउडर जिसीव किते जान देने इस फेक्टरी विच रोजाना 900 आउडर प्रोसेस किते जान देने यानि की 1800 लैंसिस बनाये जान देने इनने लैंसिस नू मिला के जेकर एक लैंस बनाये जावे तब दो किंग साइज बेट जिना एक लैंस बनुगा लैंस नू पावर दे हिसा आपनल करवड शेप जिती जान दी है जिनू करवेचर कहन देने लैंस बनान दा पहला पहलो होंदा है जॉब टिकट यानि की ओ डॉकुमेट जेदे विच सारी डिटेल्स होंदियाने की लैंस दी किन्नी पावर होगी लैंस दी शेप की होगी ते लैंस दी थिकनस की नी होगी आद फिर ब्लैंक्स इशू होंदेने लैंस नू पावर देंड तो पहला खाली लैंस नू ब्लैंक्स किया जानदा है अगले स्टेप विच इना लैंस नू पावर देती जानदी है इस पावर जनेरेटिंग मशीन वेच एक मेकैनिकल आम लेंस ट्रे विचो लेंस नूँ पिक करदा है ते पावर दे हिसाब नाल लेंस नूँ कट ते ग्राइंड करके करवेचर देंदा है इस सारा काम एक कंप्यूटराइजड प्रोग्राम दे नाल किता जांदा है इस तो बाद पॉलिशिंग लेंस नूँ मशीन विच पेज जाए जांदा है मशीन आटोमेटिकली शाइन दे लेंग किनना टाइम ते किनना प्रेशर नाल पॉलिशिंग करनी है ये डिसाइड करती है फिर हुंदी है विजुवल इंस्पेक्शन जिदे विच एक एक्सपर्ट चेक करदा है कि लेंस विच कोई डिफेक्ट था नहीं या पावर सही है कि नहीं तो इस तो बाद लेंस नूँ कोटिंग एरिया विच पेज देता जांदा है लेंस नूँ फुली आटोमेटिक डिप कोट मशीन विच सेट कर देने दो तो तिन कंटे चलनवाले इस प्रसेस विच लेंस नूँ स्टेप बाई स्टेप अलगलग सुलूशन्स जिवें की दी मिनरलाइजड वाटर, अलकलाइन सुलूशन्स, वाटर प्लस एसेड अथे दी आयोनाइजड वाटर विच डिप कर देने ये प्रसेस लेंस नूँ बिलकुल साफ कर देनदा है जिस तो बाद लेंस नूँ और दे हिसाब नल, एंटी रिफ्लेक्शन अते स्क्रैच रिसिस्टेंट वरगियां कोटिंग कीते जान देने लेंस दी कोटिंग तो बाद कुछ टेस्ट कीते जान देने जिवेंकी लेंस दी फोटो क्लॉमिक प्रापटी चेक करन लें ट्रांजिशन टेस्ट जिदे विच जदो यूवी लाइट लेंस ते पैंदी है तर लेंस डाक हो जानदा है नाढ ही एंटी क्लियर प्रापटीज लई पोलराईजेशन टेस्ट अते लेसो मीटर नाल पावर चेक करन तो बाद लेंसिज नूँ बार कोड अते ओडर जॉब टिकेट वाले पाउचिज विच पैक कर देता जानदा है लेंसिज नूँ फिर अप्टीशन दे कोल पचा देता जानदा है जो इना उत्ते कटिंग दे लई मार करना निशान बनादा है तांकि दोना लेंसिज दा एक्सिस बिल्कुल सही होगी फिर चश्मे दे फ्रेम नूँ फ्रेम सेट करन वाली मशीन विच रख देने जिते फ्रेम दा नाप लेता जानदा है एक मशीन लेंसिज नूँ स्मूद ग्रैंडिंग लई गिल्ला कर दी है ते फिर आटोमेटिकली फ्रेम दे साइज दे हिसाब नल कट देंदी है अप्रेम फ्रेम विच लेंस नूँ सेट कर देने ते साफ करन तो बाद तुंदली नजर नूँ क्रिस्टल क्लीर करन वाले चश्मे नूँ बणा उनदा प्रसेस पूरा हो जानदा है ते अनदी की एमियत है एता हर चश्मा पॉर्ण वाला इंसान बाखुपी समझ सकता है सो एसी चश्मादी शुरू तो लेके अन तक दी कहानी के कितना एक प्लेन चीशे तो नजर वालियां एन का त्यार किते हैं जान दियाने उमीद है उन तो उसी जादवी किसे चश्मादे स्टूर ते जाओगे ता तो होनू पता होगा कि कितना एस सोने ते डिजाइनर चश्मे त्यार किते जान देने